नमस्कार, मैं वैद्य गौरव मोघा आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Rishiraj Ayurvedam पर। आज हम बात करेंगे आटे की। आटा जो हमारे भोजन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। कहीं गेहूं का आटा प्रयोग होता है, कहीं चने का, कहीं मक्का का, कहीं बाजरे का। सभी लोग अपने अपने क्षेत्र के अपने अपने व्यवस्थाओं के हिसाब से आटे का प्रयोग करते हैं। लेकिन फिर भी हमारा जो आटा है वो बहुत सारे घटकों से वंचित रह जाता है। इसलिए भोजन का मुख्य हिस्सा जो रोटी है वह पौष्टिक होनी चाहिए और उस पौष्टिक रोटी को बनाने के लिए आज मैं आपको नवरत्न जादुई आटे के बारे में बताता हूँ। इसके जो नौ घटक हैं उसमें सबसे पहला घटक है गेहूं, जो पाँच किलो लेना है, चना एक किलो लेना है, एक किलोग्राम लोबिया लेना है, ज्वार एक किलो लेनी है और जौ एक किलो लेनी है, बाजरा एक किलो लेना है। इसके साथ काली मिर्च 50 ग्राम, अजवाइन 50 ग्राम और सफ़ेद तिल 100 ग्राम। सबसे पहले जितने भी अनाज हैं आप उनको पीस लीजिए या बाहर चक्की पे पिसवा लीजिए। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पिसवाना है, उससे सारे फाइबर ख़त्म हो जाते हैं, तो आटा बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पिसवाना चाहिए। और आप उसका दलिया भी बनवा सकते हैं। आपने अनाजों को पिसवा लिया, बाद में काली मिर्च, अजवाइन और सफ़ेद तिल को कढ़ाई में डाल के थोड़ा रोस्ट कर लीजिए और मिक्सर में डाल के उनको ग्राइंड कर दीजिए। अब सारी चीज़ों को एक साथ आप मिक्स करिए तो आपका नवरत्न जादुई आटा तैयार है। आप इस आटे से बनी रोटी को, दलिए को या खिचड़ी के रूप में आप इसका प्रयोग करेंगे या हलवा बना के आप इसका खाएंगे तो यह आपके मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत ही बढ़िया रहेगा। ये आपको वेट लॉस में भी मदद करेगा, ये आपको डायबिटीज़ से बचाएगा भी। और यदि किसी को डायबिटीज़ है और वो इस आटे का प्रयोग करते हैं तो उनको डायबिटीज़ में भी आशातीत परिणाम प्राप्त होते हैं और आपकी जो फेस का जो ग्लो है वो भी बढ़ेगा, क्योंकि इस आटे के अंदर आपको सभी micronutrients, zinc, magnesium, calcium, protein, ये सारी की सारी चीज़ें और फाइबर भी, तो आपको पेट साफ करने में भी काफ़ी इस आटे से मदद मिलेगी। सभी चीज़ें बड़े आराम से मार्केट में उपलब्ध हो जाती हैं। आप उनको लाएं, पिसवाएं और इस नवरत्न जादुई आटे को अपने जीवन का हिस्सा बनाकर अपनी लाइफस्टाइल में और अपनी सेहत में चमत्कारिक लाभ उठाएं। धन्यवाद।